कि हालो एवरीवान वेलकम बैक अगेन तो माई ऑफिशल यूटीब चैनल मैं करना रोडा फांडर एंड सीयों आप सबीकर स्वाखित करता हूं आज की इस वीडियों गेंदर मैं आपको बता हूं कि कैसे आप यूएस डिटी से पैसा कमा सकते हैं पैसा कमाने की बहुत थारे की इक्वल देखने को मिलता है वजीर एक्स के उपर इसका प्राइस वरसा आपको जादा देखने को मिलेगा देखिए अगर आप फ्रीलांसिंग करते हैं और आपको जो प्रोजेक्ट वह बाहर से मिलते हैं आपके जो क्लाइंट्स है वो यूएस कैनेडा यूगे निजिल स्वै hijos कैंडे काउंट उसको बैंइस कांट है तो आपको क्या करना है उसको बोल लेकि़ आप मेरे बाइनेंस एकाउंट्स को अगर नहीं है तो मैन दूसरी स्टैटेजी ढिसकस किरूँंगा फहले यहां से अच्छे से जान हो तो अगर आपके बाहर के अंतर करें अगर डॉलर का प्राइज आपको वहाँ पर इक्जेक्ट की तॉत ना देखने को मिलता है अगर आपको देखने को मिलता है फॉरक्जांपल 75 यह 74 के र wilmen ऐसे बोल तो 74 के रहुंड है बाइन से ओब सब्सक्राइब आपको तो डॉलर तब उतने मिलने अगर पेपाल के थू लेते और पैपाल पैसे भी इतने काट लेता ठीक है अब आपको 74 जो आपको मिले हैं आपके बाइनस एकाउंड के अंदर आपको वजीर एक्स में ट्रांसफर कर लेने जब आपकी बाहर की पेमेंट वजीरेक्स में आएगी वजीरेक्स में प्राइस कितना है 77 के राउंड तो 74 वाली चीज में आपके 3 रुपे और बढ़ जाएंगे और उपर से आपको किसी को पैसे भी नहीं देने तो अगर आप बाहर की पेमेंट अगर लेते हैं क्लाइंट से तो कोशिश कीजिए आप उसको बोलो कि आप मेरे को पेमेंट देदो बाइनस अकाउंट के अंदर तो अगर मेरा कोई क्लाइंट है यूए यूए यूके अंदर जैसे हम प्रोडक्त बनाते हैं वेब डिवल्मेंट कर तो यह सौफ्टर डिवल्पेंट या मोबाइल अप्लिकेशन डिवल्पेंट तो मुसको बोलूँ का यार तु मेरे बाइनस अकाउंट में पेमेंट कर दे जो भी डॉलर्स में तुन्हें पे करनी है आप अपवक की उपर काम करते हो फ्रीलांसिंग में काम करते हो जिस भी तरह से अगर आप काम करते हैं आपके क्लाइंट जो है वो भाहर फॉरेंग क् सकते हैं अब दूसरी ट्रिक आप जब भी देखो यह डॉलर के प्राइस की को आपको देखने को मिलता है अल्मस्ट आपको 74 पे बाइक करना होता है और 78 के राउंड 79 के देखो इसी के बीच में घूमता है यहां पे चला जाए 80 के वास पास चला जाए तो मतलब समझनों व हुमारे लिए एक बॉनस है फिर से देखो 74 के राउंड मिला फिर से 78 74 78 उपर जितना जा रहा है वह बॉनस है ठीक है अब यहां से एकदम नीचे एक बार आया था लेकिन यह जब मार्किट क्रैश करी थी तब आया था और यह बहुत ही few seconds के लिए आया था इंस्टेटली बाग गया था तो मैं फिर से 74 के राउंड देखने को मिला फिर से 77 के राउंड सेल किया अभी लास्ट टाइम पर मैं ऐसी कर रहा था 74 पर बाय कर रहा था तो यह तो मार्च एप्रिल की बात है उसके बाद जब बूल मार्किट इक दिम से उपर गई तो 88 के राउंड आप कि देखो 91 के ऊपर बीज का तो प्राइस है वो चला गया था लेकिन तो प्राइस कभी जाना नहीं चाहिए I don't know why कि क्योंकि USDT को तो यहां पर कोशिश यह होती है कि एक डॉलर के आसपास रहे दो तीन रूपे का उपर नीचे हो सकते एक्षीन जिसके वज़ा से क्योंकि ह यहांपे ट्रेंड लाइन रोगरते हैं तो यह जो यूज़ करते हैं जो यह वे Depay इसी ट्रेंड लाइन को ट्च कर के नीचे आता बीजिए दो भीष ठाकष करना तो को ता 되고 grand ट्रेटिंग करते हैं जो की उनको यह है कि हमें एक रुपे अभी प्रॉफिट मिलता है बहुत है हमें एक पॉकेट मनी हमें चाहिए हमें महीने के पांच जार बन जाए दस अजार बन जाए और हमारा जो पैसा को 100% सेफ रहे और हम जब मर्जी निकाल सके हमें लौस में नही लोगों के लिए अब यहां पर आप देखो यहां से यह नीचे की तरफ मूव कर रहा था और यहां से यह जो ट्रेंड लाइन है यह ऊपर की तरफ जा रही थी जो प्राइस था यह इसी दो ट्रेंड लाइन के बीच में था और अपनी सपोर्ट और रजस्टेंस लेवल के बीच में यह ट्रेट कर रहा था अभी हमें यहां से नहीं देखना अभी हमें क्रण्ट सिन्यारियों देखना है तो इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूं ताकि हमारे लिए इसको समझना जो है वो बहुत इजी हो जाए अब यहां से अगर हम बात करें तो अगर 74.46 के उपर अगर आपको मिलता है 74 पे मिल जाए 75 पे मिल जाए तो आँखे बंद करके आपने USDT भाइए कर लेना है जितने की भी आप योज़ द्टट वाइश करना चाहते है वह आपकी विष है आप दसजार की लिए या पचास जार की लिए या आप एक लाग की लिए आपकी विश आप कितने की USDT भाई करना जाते हैं अगर एक रुपे भी प्रॉफिट आपको मिलता है तब भी उसे आप से आपको एक अच्छी खासी अगर जो इंकम है वो हो सकती है महीने में आपको दस ट्रेड भी ऐसे मिल गए तब भी आप एक अच्छा कासा प्रॉफिट अंगर सकते हैं अ आप यह देखो कि अगर आप 50,000 भी अगर आप स्पेंड करते हैं मैं यह बोलता हूं कि USDT का प्राइज मान के चलो सो रुपे हैं सो रुपे के हिसाब से आपको 50,000 एमांट स्पेंड करनी है और प्राइज जो है वो इसका 100 रुपीज है तब भी आपको यहां पे 500 USDT मिल ज आती हैं मैं जाता हूं चाहिए प्राइजoca कि एक रुप exemption Jonesy स elétब बढ़े का तो आपको 500 रुपिज का प्रौफिट हो जाएगा एक ट्रेड में आप को 500 रुपिज का प्रौफिट हो रहा है अगर आप 50,000 लगाते हैं और अब आपको क्या करना है अगर दस च्रेट भी आ 77 तक अराम से चला जाता है, 2 रुपए आपको ट्रेड में मिल जाते हैं, हम यह मान के चलते हैं कि आपको एक रुपए मिलता और दस ट्रेड ऐसे मिलते हैं, तो 500 इंटू 10 करोगे तो आपको 5000 रुपए मिल सकते हैं, अब यह देखो कि 50,000 अगर आप लगाते हो, उसका आपको 5000 पर मन्त की रिटर्न, जो कि बिल्कुल सेफली ट्रेड करके मिल सकती है, आपको किसी और के उपर इंवेस्ट करने की जरूरत ही नहीं है, 50,000 से 5000, अगर आप इंटरस्ट पे भी किसी को पैसे देते हो, एक लाग रुपए अगर आप इंटरस्ट पे देते हो, तो उसमें भ 2000 रुपेज जो है, वो आपको मिल सकते हैं, 2000 से जाता तो आप एक लाग से नहीं कमा सकते हैं, अगर आप किसी को इंटरस्ट पे भी देते हो, दो परसेंट महीने का अगर इंटरस्ट लेते हो, साल का ये कितना हो जाएगा, 24% के इंटरस्ट के जाप से, ठीक है, 2% इंटरस ले रहे हो, और साल का 24 हो जाएगा, 1% इंटरस्ट के उपर देते हो, तो आप 1,00,000 से सिर्फ 1,000, मतलब साल का 12%, अब इसके हिसाब से देखो, अगर हम 5000, अगर देखें, 50,000 से कमा रहे हैं, तो 1,00,000 से तो कितना हो जाएगा, 1,00,000 से तो 10,000 कमा सकते हैं, 10% की रिटर्न आपको मिल रही है, और वो भी ऐसी रिटर्न मिल रहे है, जो 100% सेफली ट्रेड करने में मिल रही है, आपको यहाँ पे बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है, आपको सिरफ 74 के एराउंड या 75 के बीच में बाई करना है, 77 और 78 के बीच में सेल कर देना है, यही आपको यहाँ जी फोलो करनी है और यूस डिटी को बाई करते जाना है अब यहां पर आप देखो यह अब प्राइस जो है वो दोनों लाइन को क्रोज कर चुका है ब्रेक आउट हो चुका है 77 वाली रिजस्ट्स को टच करके नीचे आ चुका है अब जब प्राइस नीचे है तब यह करें कि तो 79 भी पहुंच जाएगा तन आपको यूस डिटी बाई नहीं करना है आपको वेट करना है बुल मार्केट जब स्टार्ट होगी तो यूस डिटी नीचे आएगा बीर मार्केट होती है तो यूस डिटी उपर जाता है यह चीज आपको ध्यान रखनी है अगर मार् पैसे कमाने हैं अगर बहुत ही नीचे चली जाती है यूजटी उपर चला जाती है यूजटी को सैल कर दो और उस altcoin में invest कर दो या bitcoin में invest कर दो जो अलेडी बहुत नीचे trade कर रहा है अब यहां से क्या chances बनते हैं अब अगर नीचे की तरफ देखते हैं तो यह इस point के यहां पर टच करने क्योशिश करें और अगर इस point की उपर देखें तो 75.50 है और अगर यह थोड़ा सा और नीचे अराम से आता है तो 75 के राउंड आपको अराम से देखने को मिल सकता है तो 75 के उपर भी अगर आप लेते हैं अच्छी एंटी ले सकते हैं उसमें भी आप अगर 50,000 इंवेस्ट करते हैं तो 25,000 से आप 75 पे ले लो अगर नीचे आएगा तो और अच्छी बात है 74.46 के राउंड यह 74 के राउंड भी अगर मिलता है तन तब भी अब भाई कर सकते हैं तो यह मैं आपको सज़ेस्ट करूँगा कि अंदर ट्रेट करना चाहते हैं तो इसी तरह से करें यह मैंने आपको सारे सिनेरियो बता दे क्या इसका बाइंग और सेलिंग पॉइंट या क्या जोन बन रहे हैं यह ट्रेंड लाइन ब्रेक कर चुका है और अब आपको किस हिसाब से इसकी उपर इन्वेस्टमेंट करनी है वो सारी चीजे भी मैंने आपको बता दी है अभी अगर यह कोशिश करेगा तो इस ट्रेंड लाइन के आसपास करेगा अगर ट्रेंड अगर नंहीं हमें देखने को मिलेगी तो इस सबसे सेफ ट्रिट पर 50,000 से आप पांच जार महीने का कहीं नहीं गया आप इसली ट्रेंड करके पांच जार पे महीना कमा सकते हो सिरफ और सिरफ 50,000 से बट बहुत ध्यान से आपको करना है आपको लालस नहीं करना उसी पॉइंट के उपर बाय करना बिड लगा के शोड़ दो 75 के उपर 74 के उपर नहीं जाता कोई बाती 75 पर बिड हमेशा आपकी लगी रहनी चाहिए और जैसी आता है देन आपक अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी फ्रेंज के साथ इस ट्रिक को शेर कीजिए मिलते हैं और इंटरस इस वीडियो के साथ तब तक आप एको टेलीग्राम की उपर जोईन कर सकते हैं इस्टाग्राम झाल